Hello friends, Pk health pharmacy में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करेंगे M two tone syrup को, जो कि एक आयुर्वेदिक दवा है जिसके बारे में आपने कई बार सुना होगा। वैसे यह महिलाओं के उपयोग में ली जाती है। इस वीडियो में हम आपको M two tone syrup के फ़ायदे के बारे में विस्तार से बताएंगे। वैसे आपको बता दें कि इसका इस्तेमाल पीरियड की समस्या के दौरान किया जाता है और इसके साथ साथ इसका प्रयोग बहुत सारी समस्याओं में किया जाता है, जो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में लगे बेल आइकन को दबा दें, ताकि फ्यूचर में हमारी कोई भी नई वीडियो आए तो जल्दी से आपको नोटिफिकेशन मिल सके। ज़्यादा टाइम ना लगाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। M two tone syrup को Charak pharma private limited company द्वारा बनाया जाता है, जिसका मार्केट प्राइस एक सौ ग्यारह रुपये रहता है, जिसमें हमें दो सौ एम एल की बोतल मिलती है। M two tone syrup tablet और सिरप के रूप में मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसमें अश्वगंधा, Ashoka, कसीसा भस्म और Shatavari जैसी सक्रिय जड़ी बूटियाँ मिलाई जाती हैं। M two tone syrup रोगाणुरोधी गुणों को कम करता है और यह मस्तिष्क को शांत करना, सूजन को कम करना, रक्तचाप को कम करना और प्रतिरक्षा प्रणाली में परिवर्तन करता है। यह स्वस्थ शुक्राणु की संख्याओं को भी बढ़ाता है। अगर बात करें M two tone syrup के फायदे या इसके उपयोग, यह हार्मोन संतुलन को ठीक करता है, प्रजनन प्रणाली को ठीक करना, गर्भाशय संबंधित बीमारियों को ठीक करना, पेनफुल पीरियड्स में आराम देना और पीरियड्स का टाइम पर ना आना उसको भी ठीक करता है। अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट या इसके दुष्प्रभाव की, वैसे तो इसमें सभी आयुर्वेदिक औषधि मिलाई गई हैं जिसके बहुत कम साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं, परंतु इसके कुछ घटक ऐसे भी हैं जिनसे कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि Ashoka, जिससे कब्जी होने का खतरा रहता है। लेकिन इसमें कुछ और भी आयुर्वेदिक घटक डाले गए हैं जो कब्ज जैसी समस्या को ठीक करते हैं, जैसे कि हरिताकी नामक जड़ी बूटी मिलाई गई है जो कब्ज जैसी समस्या को ठीक करती है। कुल मिलाकर देखा जाए तो इसके बहुत कम साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं M two tone syrup को कैसे प्रयोग करना चाहिए। M two tone syrup को मौखिक रूप से उपयोग में लिया जाता है। इसकी खुराक एक दिन में एक से तीन चम्मच लेनी चाहिए। अगर आपको इसके ज़्यादा फायदे चाहिए तो इसको कम से कम तीन महीने तक इसका सेवन करना चाहिए। लेकिन आपको बता दें कि इसकी उपयोग करने की विधि और लाभ मरीज की हालत और एज पर निर्भर करते हैं, इसलिए अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर करें। M two tone syrup को सामान्य पानी के साथ और खाने के आधे घंटे के बाद लेना चाहिए। जिन महिलाओं को मासिक धर्म की प्रॉब्लम होती है उन्हें इस औषधि को दिन में दो बार और दो से तीन चम्मच लेनी चाहिए और इसे कम से कम छः महीने तक लेना चाहिए। जिन महिलाओं को बांझपन जैसी समस्या होती है उन्हें दो से तीन चम्मच दिन में दो बार लेनी चाहिए और इसका प्रयोग जब तक गर्भधारण नहीं होता तब तक करना चाहिए।
M two tone syrup का यूज़ करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? इसका प्रयोग करते समय हमें मसालेदार और गर्म खाने से बचना चाहिए। इसका यूज़ करते समय शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। ज़्यादा मानसिक और शारीरिक काम करने से बचना चाहिए। M two tone syrup का यूज़ करने के बाद ढक्कन को अच्छे से बंद कर देना चाहिए। यह सिरप महिलाओं की समस्याओं में प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग पुरुषों में नहीं करना चाहिए। इसको छोटे बच्चों और पालतू जानवरों से दूर रखना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से आपको M two tone syrup के बारे में बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिली होंगी। अगर आपका कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर लें। बाय बाय, मिलते हैं नई वीडियो के साथ।